Braj ki Holi पूरे विश्व में बेहद मशहूर है। कहते हैं कि जगत होली ब्रज होरा, क्योंकि यहाँ होली का त्यौहार एक दो दिन का नहीं बल्कि पूरे 40 दिन तक खेला जाता है। जहाँ सामान्य रूप से होली में केवल रंग गुलाल का प्रयोग होता है, वहीं ब्रज की परंपरागत होली में रंग, गुलाल, फूल, छड़ी, लठ और कई तरह की चीज़ों का भी इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन ब्रज की एक होली जिसे देखने के लिए पूरे विश्व से लोग ब्रज में आते हैं, वो है बरसाना की लठमार होली। बरसाना की lathmar holi इस बार 18 मार्च को बरसाना के श्री लाडली जी मंदिर से शुरू होकर रंगीली गली में खेली जाएगी। इस होली में मंदिर में कई तैयारियां भी की जाती हैं, जिसके लिए सबसे मुख्य होता है इस होली में इस्तेमाल किया जाने वाला टेसू के फूलों का रंग, जिसे मंदिर के सेवायत मंदिर में ही तैयार करते हैं। तो आइए आज हम आपको बताते हैं कि किस तरह से तैयार किया जाता है ये ख़ास टेसू के फूलों का रंग।
बरसाना में लट्ठमार होली की तैयारियां पूरे ज़ोर शोर से करी जा रही हैं और अभी मैं बरसाना के श्री लाडली जी महाराज मंदिर में मौजूद हूं और आप मेरे पीछे ये जो नज़ारा देख रहे हैं, इन जितने भी ड्रम आप ये देख रहे हैं, इसमें बहुत ही ख़ास चीज़ है और वो है इस मंदिर में बनाया जाने वाला टेसू के फूलों वाला रंग, जो ख़ास तौर पर परंपरागत इस लट्ठमार होली के लिए ही बनाया जाता है और इसे मंदिर में ही जो यहाँ के सेवायत हैं, यहाँ के गोस्वामी समाज के लोग हैं, वो ख़ुद अपने हाथों से बनाते हैं और कई दिनों तक ये जो काम है वो लगातार चलता रहता है। और अभी भी जो यहाँ पे गोस्वामी समाज के जो लोग हैं वो इस रंग को बना रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं कि जहाँ आपकी नज़र जाएगी वहाँ इस तरह के ये जो टेसू के फूल हैं, इनको बड़े ही दिन लगाकर बड़ी ही मेहनत से यहाँ पर बनाया जाता है। और यहाँ पर जो हमारे बीच में गोस्वामी जी इस रंग को बना रहे हैं, इनसे बात करते हैं। तो सबसे पहले तो आप अपना नाम बताइए।
मेरा नाम कौशल ब्रजवासी।
तो कौशल जी ये बताइए, जो टेसू का रंग है इसकी क्या मान्यता है और कैसे बनाया जाता है इसको, कितना दिन लगता है इसको बनाने में?
ये भैया टेसू का रंग है, प्राकृतिक तरीके से बनता है।
हाँ।
एक महीने पहले ये पंद्रह दिन के लिए भिगो दिया जाता है। उसके बाद इसमें केसर डलती है, गुलाब जल डलता है और फिर बड़े कढ़ाई में ये लकड़ी का उपयोग होकर अग्नि से फिर ये बनता है।
जी, तो इस बार जो इस लट्ठमार होली है इसमें कितना रंग इस्तेमाल होने वाला है? कित
आप समझो 40 से 45 ड्रम इसमें संभावना है नंदगांव के हुरियारों के ऊपर रंग बरसाने की पूरी प्रक्रिया है।
हम्म, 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 तो तो इस बार जो होली होगी लट्ठमार होली, उसमें क्या इसके अलावा और क्या क्या खास तैयारियां हैं और कब होने वाली है वो होली?
सत्रह मार्च को लड्डू होली है, जो कि लड्डू बनते हैं और वो फाग आमंत्रण, जब ठाकुर जी फाग निमंत्रण स्वीकार कर लेते हैं तो यहाँ बरसाने में लड्डू मार होली होती है उसी आनंद के साथ। अगले दिन लट्ठमार होली होती है, ये रंग उसी के लिए तैयार होता है। सत्रह तारीख को गुलाल उड़ता है, उड़त गुलाल लाल भय बदरा, वो गुलाल उड़ता है पूरे बरसाने में। और अठारह तारीख को ये रंग की होली होती है।
जी, तो ये माना जाता है कि बड़ा पक्का रंग होता है, उसको उतरता नहीं है।
हाँ, ये ऐसा दिव्य रंग है कि इसको कम से कम तीन से चार महीने आपके नखूनों से उनसे नहीं जाएगा, आप देख सकते हैं।
अच्छा, तो आप लोग तो इतना काम करते हैं इस रंग में, इतने समय तक रहते हैं।
ये सब सेवा है, सब सेवा है श्री जी की।
चलिए, तो ये थे हमारे साथ कौशल जी, जिन्होंने बताया कि किस तरह से यहाँ पर ये जो टेसू का रंग है इसको तैयार किया जाता है, जिसमें गुलाब जल, केसर और न जाने कितनी चीज़ों को डालकर इस पवित्र जो रंग है, जो टेसू का रंग है, जो पारंपरिक तौर पे बरसाना में यहाँ पर लट्ठमार होली पर खास उपयोग किया जाता है, उसे मंदिर के ही लोग यहाँ पर बनाते हैं। सौरभ पाल, News18 मथुरा।